महज 16 साल की उम्र में फाल्गुनी पाठक के सॉन्ग याद पिया की आने लगी के म्यूजिक वीडियो से एक्टिंग डेब्यू करने वाली एक्ट्रेस रिया सेन ने bollywood को अलविदा कहने के पीछे की वजह बताई है। रिया का कहना है कि Sexy और बोल्ड जैसा टैग मिलना उनके लिए काफी भयावह था। Actress रिया सेन ने अपनी फिल्मी सफर के बारे में बात करते हुए कहा कि कई हिट फिल्में देने के बाद उन्होंने कुछ ऐसी फिल्में की जिसे करने के बाद वो सहज नहीं थी और शायद इसलिए लोगों को लगने लगा था कि वो अच्छी एक्ट्रेस नहीं है। एक समय में मैंने कई सारी bollywood फिल्में की थी जिसमें Sexy दिखने और कपड़े और मेकअप आदि को लेकर मैं फिट नहीं थी। मुझे Sexy और बोल्ड जैसे लेबल मिले, मुझे इससे डर लगता था। रिया ने कहा, Sexy और बोल्ड जैसे टैग मिलना बहुत ही भयानक था। मैं स्कूल में थी जब Sexy का टैग मेरे रास्ते में आने लगा। इतना दबाव था, हमेशा सही दिखने के लिए एक निश्चित तरीका। यहाँ तक कि जब मैं बाहर गई तो लोगों का धारणा यह थी कि ओ रिया सेन, क्योंकि उन्हें यह लगता है कि जो आप स्क्रीन पर दिखाई देते हैं वही आप रियल लाइफ में भी होते हैं। वहीं रिया ने आगे कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि हर कोई ग्लैमरस दिखना चाहता है, लेकिन मैं काफी छोटी थी जब मैं यहाँ आई थी। मैं खुद को काफी असहज महसूस करने लगी। मैं हर दिन सेट पर जाकर अपने बाल कर्ल करवाकर घंटों मेकअप के साथ बैठ नहीं सकती थी। मैंने उस समय bollywood में काम नहीं करने का फैसला सोच समझ कर लिया था। आपको बता दें कि रिया सेन फिल्म स्टाइल से अपने करियर की शुरुआत कर चुकी थी। इसके अलावा उनकी मुख्य फिल्मों में झंकार बीट्स और अपना सपना मनी मनी है। रिया ने अपने करियर में तीस से ज्यादा फिल्मों में काम किया है, लेकिन बाद में फिल्मों से दूरी बना ली। वो कहती है कि मैं bollywood के फॉर्मूला वाली फिल्मों में काम करने की तुलना में इस दुनिया में बेहतर हूँ। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि bollywood फिल्में बुरी हैं, लेकिन मैं जहाँ हूँ वहाँ बहुत खुश हूँ। साल 2017 में रिया ने शिवम तिवारी से शादी कर ली। शिवम पेशे से फोटोग्राफर हैं। फिलहाल रिया bollywood फिल्मों से दूर है। आखिरी बार वो साल 2013 में फिल्म रब्बा मैं क्या करूं में नजर आई थी। वहीं ये थी एक्ट्रेस रिया सेन की bollywood से दूरी बनाने की वजह।